Hello everyone and welcome back. आज हम लोग डिस्कस करेंगे भाई, आपको पता है कि S S C C H S L का दो हज़ार उन्नीस के लिए एग्ज़ाम तो आज हुआ है भाई ट्वेंटी ट्वेंटी में, यानी कि बारह अक्टूबर दो हज़ार बीस। तो इस वीडियो में हम लोग जितने भी जीके क्वेश्चन आया सभी शिफ्टों के अंदर उनके सारे क्वेश्चन देखेंगे और साथ में एनालिसिस करेंगे भी एग्ज़ाम हमारा कैसा था। इस हिसाब से आप लोग आने वाले, अगर आपका टायर में किसी में अगली शिफ्ट में आपका पेपर है आने वाले दिनों में, तो उसमें आपको डेफिनेटली हेल्प मिलेगी। पेपर है S S C C H S L जो टेन प्लस टू बेस होता है। तो चलिए हम देखते हैं इसके आंसर, और मोस्ट प्रोबेबली आपको इसके आंसर जो है वो एक्यूरेट ही मिलेंगे। एक क्वेश्चन ये पूछा गया था भाई, what is the height of Statue of Unity, जो सरदार पटेल का स्टैचू बनाया था, क्योंकि भाई ये हमेशा ही ये कंट्रोवर्सी में रहता है कि सरकार ने इसके ऊपर तीन हज़ार करोड़ रुपए खर्चे थे, तो इसके ऊपर क्वेश्चन बनने के चांसेस रहते हैं। तो इसका आंसर है वन एटी टू मीटर। अब वर्ल्ड टॉलेस्ट स्टैचू देख लिया, इसके बारे में पूछ लिया, हालांकि इसके आर्किटेक्ट के बारे में पूछ लिया। अब मोस्ट प्रोबेबली क्या हो सकता है, इसका स्टेट के बारे में या फिर किस डिस्ट्रिक्ट में बना हुआ है ये पूछा जा सकता है। तो गुजरात में बना हुआ है आपको पता ही है भाई। लेकिन साथ में आप लोगों को याद रखना है कि सेकंड टॉलेस्ट वो आता है भाई स्प्रिंग टेम्पल बुद्धा, जो कि चाइना के अंदर है, one eighty one twenty eight metre. Third पे आता है चाइना के अंदर ही है वन जीरो एट मीटर। फिर Statue of Liberty ninety three metre, ninety one Motherland Call Russia and thirty eight metre Christ of Redeemer Brazil के अंदर। तो भाई ये नाम है, याद रख लीजिएगा, इसका चाहे स्क्रीनशॉट ले लीजिए, कुछ भी कीजिए, ये आने के चांसेस रहेंगे रहेंगे। उसके बाद क्वेश्चन पूछा गया था पहली शिफ्ट के अंदर कि क्रिस्टल अवार्ड ट्वेंटी ट्वेंटी किसको दिया गया भाई, तो डेफिनेटली ये दीपिका पादुकोण को दिया गया था भाई। उसके बाद है how many sports personality won Rajiv Gandhi Khel Ratna award. तो भाई ये तो मैंने डिटेल में करवाया था पूरा, अगर आप लोगों ने वीडियो देखी थी, वीडियो का थंबनेल लिए था भाई, क्योंकि इसके अंदर राजीव गांधी अर्जुन पुरस्कार और गुरु द्रोणाचार्य, तो पांच खिलाड़ियों को इस बार राजीव गांधी खेल रत्न मिला था। और इसके बारे में डीप में जानने के लिए आपको यहाँ पे एक आई बटन आएगा, या फिर साथ में मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी इसका लिंक डाल दूंगा, क्योंकि राजीव गांधी से पूछ लिया गया है भाई अब बारी अर्जुन अवार्ड और गुरु द्रोणाचार्य की अवार्ड की बारी ही है भाई। अब क्या होगा कि प्लेयर्स के नाम पूछे जाएंगे कि किस किस को मिला है, फिर अर्जुन अवार्ड पूछेंगे कितनों को मिला है, किस किस को मिला है, तो कंप्लीट डिटेल दी हुई है इस वीडियो के अंदर, जाकर देखिएगा। फिर है दादा साहब फाल्के अवार्ड दो हज़ार अठारह के लिए, ये मिला है अमिताभ बच्चन को। विनोद खन्ना को मिला है दो हज़ार सत्रह के लिए। नेक्स्ट है, ये क्वेश्चन भी मैंने आपको करवाया हुआ था भाई, आपने वीडियो देखी होगी। अगर आप लोग मेरे चैनल के फॉलोवर हैं, मतलब कि एक रेगुलर इंटरवल से आप मेरी वीडियोस देख रहे हैं, तो इसका आंसर भी आप लोगों ने डेफिनेटली दिया होगा कि इंडिया का कैंसर प्रिपेयर्डनेस इंडेक्स ट्वेंटी ट्वेंटी के अंदर क्या रैंक है, तो ये रैंक है आठवां। अगर नहीं देखा है वीडियो तो भाई, क्योंकि इसके अंदर कंप्लीट लास्ट के जो सिक्स मंथ हैं उनके सारे जो इंडेक्सेस हैं उनके बारे में डिटेल में पढ़ाया हुआ है, तो यहाँ पे आई बटन आएगा और डिस्क्रिप्शन में भी डाल दूंगा, ये देखिएगा। थंबनेल वीडियो का यही है कि इंडिया का अलग अलग इंडेक्सेस के अंदर क्या रैंक है। उसके बाद क्वेश्चन आया था फर्स्ट शिफ्ट के अंदर कि बी साई प्रणीत जो है किस स्पोर्ट्स से संबंधित है, तो डेफिनेटली भाई ये बैडमिंटन से संबंधित है। अब हाल ही में जितने भी क्योंकि कोविड करके भाई इतने ज़्यादा खेल तो हुए नहीं है, लेकिन फिर भी अभी जो रिज्यूम हो गए हैं उनमें जो जो प्लेयर जीत रहे हैं उनके नाम जरूर देखा करिए आप लोग, क्योंकि जो न्यूज़पेपर होता है घर में हमें हर स्पोर्ट्स पर्सनैलिटी के बारे में बताता है। तो एक अपनी हैबिट बनाइए कि न्यूज़पेपर तो डेली पढ़ना ही पढ़ना है आप लोगों को। उसके बाद है संविधान दिवस, यानी कि कॉन्स्टिट्यूशन डे कब मनाया जाता है भाई? आपको पता है भाई ये चीज़ तो छब्बीस जनवरी उन्नीस सौ पचास। क्या सही आंसर है ये? बिल्कुल गलत आंसर है भाई ये, क्योंकि छब्बीस जनवरी उन्नीस सौ पचास को हमारा संविधान लागू हुआ था, बना नहीं था। बना कब था? ये बना था छब्बीस नवंबर नाइनटीन फोर्टी नाइन को। तो जिस दिन संविधान यानी कि कॉन्स्टिट्यूशन प्रिपेयर हुआ था तो उसी दिन को हम लोग संविधान दिवस मनाएंगे छब्बीस नवंबर को, ठीक है। और छब्बीस नवंबर को तैयार होने के बाद छब्बीस जनवरी को इसीलिए हुआ था क्योंकि भाई नाइनटीन ट्वेंटी नाइन के लाहौर अधिवेशन के अंदर ये फिक्स किया गया था कि हम जब जवाहरलाल नेहरू पहली बार I N C के प्रेसिडेंट बने थे कि हम छब्बीस जनवरी उन्नीस सौ थर्टी को आज़ादी ले लेंगे, यानी कि छब्बीस जनवरी को आज़ाद हो जाएंगे, लेकिन वैसा नहीं हो पाया था। तो इस हिसाब से क्या किया था कि फोर्टी नाइन में आज़ाद हुआ तो क्यों ना दो महीने बाद छब्बीस जनवरी का ऑस्पिशियस डे था, उस दिन संविधान लागू हुआ, लेकिन बना था छब्बीस नवंबर को। नेक्स्ट है speaker of Lok Sabha is mentioned in which article of our constitution, यानी कि हमारे कॉन्स्टिट्यूशन के अंदर जो लोकसभा के चेयरमैन होते हैं जिनको स्पीकर बोलते हैं, उनका वर्णन किस आर्टिकल में है? तो भाई ये आर्टिकल नंबर तिरानवे में है भाई, उनके बारे में लिखा हुआ है। Rusting can be prevent by, यानी कि जो लोहे पे जंग लगता है उसको किस तरह से प्रिवेंट किया जा सकता है? तो भाई गल्वेनाइजेशन होता है, जिसके ऊपर की लोहे के ऊपर या स्टील के ऊपर एक जिंक की लेयर चढ़ा दी जाती है, जिससे कि उसका ऑक्सीजन और हवा से कॉन्टैक्ट बंद हो जाए, क्योंकि जैसे ही ऑक्सीजन और वाटर का कॉन्टैक्ट आएगा भाई तो वो ऑक्सीडाइज होगा और ऑक्सीडाइज होने के बाद उस पर परत बनती जाएगी और उससे रस्ट लग जाएगा। अब ये लिखा हुआ है कि इंडिया का प्रेसिडेंट बनने के लिए मिनिमम एज क्या है। तो अभी पता है कि भाई रामनाथ कोविंद जी हमारे प्रेसिडेंट हैं और मिनिमम एज है थर्टी फाइव। वाइस प्रेसिडेंट के लिए भी थर्टी फाइव है भाई, गवर्नर ऑफ ए स्टेट के लिए भी थर्टी फाइव ही है। अब ये तो क्वेश्चन पूछ लिया भाई मिनिमम एज, मैक्सिमम एज कितनी हो सकती है? तो भाई मैक्सिमम एज के बारे में कॉन्स्टिट्यूशन में दिया ही नहीं हुआ है, यानी कि मिनिमम के बारे में दिया, मैक्सिमम चाहे वो हंड्रेड ईयर का हो या वन जीरो पाँच का हो या दो सौ ईयर का हो भाई, वैसे पॉसिबल ही नहीं दो सौ ईयर का तो, लेकिन मैक्सिमम एज के बारे में कुछ दिया ही नहीं हुआ है, किसी भी एज तक का बन सकता है। क्योंकि लेकिन बात यह है भाई रूलिंग पार्टी का वो होना चाहिए, मतलब ऐसा कोई रिटर्न रूल तो नहीं है, लेकिन जो रूलिंग पार्टी का कैंडिडेट होता है जीतता वही है मोस्ट प्रोबेबली। उसके बाद है सर गारफील्ड अवार्ड ट्वेंटी नाइनटीन किसको मिला भाई? ये दिया जाता है आई सी सी के द्वारा, इंटरनेशनल क्रिकेट काउंसिल के द्वारा ये दिया गया था इंग्लैंड के ऑलराउंडर प्लेयर बेन स्टोक को, जिसको कि बोलते हैं सर गारफील्ड सोबर ट्रॉफी।
नेक्स्ट है which disease cause by the deficiency of insulin. Insulin भाई आप लोगों ने डेली लाइफ में सुना होगा, अगर आपके घर में आसपास में किसी को डायबिटीज़ की इशू है, शुगर प्रॉब्लम है, जिसको हिंदी में मधुमेह बोलते हैं, तो भाई इंसुलिन और डायबिटीज़ का भाई इन्वर्सली प्रोपोर्शन है। अगर इंसुलिन बढ़ेगा तो डायबिटीज़ नीचे गिरेगा, डायबिटीज़ लेवल ऊपर जाएगा तो इंसुलिन नीचे गिरेगा। It means के जो डायबिटीज़ के पेशेंट है भाई उनका अगर इंसुलिन मेंटेन रहेगा ना भाई, इक्विलिब्रियम में रहेगा, बैलेंस रहेगा, तब तो उनकी हेल्थ सही रहेगी। जैसे ही ऊपर नीचे होएगा तो इस पर भी इफेक्ट डलता रहेगा। आंसर क्या हो गया? डायबिटीज़। नेक्स्ट है स्टैटिस्टिकल इंस्टीट्यूट फॉर्म्ड बाय। जो स्टैट्स होते हैं भाई काफ़ी इंपॉर्टेंट है हर एक चीज़ के लिए, स्टैट के साथ ही हम लोग जान पाते हैं क्या चीज़ अच्छी है क्या चीज़ बुरी है। तो वो बनाया था भाई इंस्टीट्यूशन पी सी महलनोबिस ने। और अगर मैं आपको एक क्वेश्चन बोलूँ कि who is the father of Indian stats, यानी कि स्टैटिस्टिकल का इंडियन मतलब कि फादर किसको, जनक किसको माना जाता है, तब भी आंसर यही होगा पी सी महलनोबिस। बाकी डिटेल आप लोग स्क्रीन पे देख ही रहे हैं। उसके बाद आया कि first women pilot in December twenty nineteen, तो ये थी भाई हमारी सब लेफ्टिनेंट शिवांगी। उसके बाद है ब्रेन ऑफ कंप्यूटर, काफ़ी ईजी क्वेश्चन था। हालांकि अगर मैं इनके बारे में डिस्कस भी करूं भाई तो इतना कोई ज़्यादा मुश्किल पेपर नहीं आया था, क्योंकि C H S L level का था, तो ईजी टू मॉडरेट जी के आना बनता ही था। सी जी एल में हम कह सकते हैं कि मॉडरेट टू डिफिकल्ट आएगा, लेकिन सी एच एस एल के हिसाब से कोई ज़्यादा मुश्किल जी के नहीं आए थे अगर मैं देखूँ तो। ये तो काफ़ी ईजी है भाई, central processing unit C P U को कंप्यूटर का ब्रेन बोला जाता है। नेक्स्ट है ह्यूमन ब्लड का पी एच कितना होता है भाई। पी एच में बेसिकली इसके बारे में मैंने डिटेल में समझाया हुआ है, जो भी साइंस की सीरीज़ है ना भाई वो आप लोग देख जाइएगा, कम से कम मैंने बारह तेरह वीडियो डाली हुई है साइंस के ऊपर। उसके अंदर आपको इन सब चीज़ों के बेसिक क्वेश्चन के बारे में, क्योंकि एस एस सी में जो मोस्ट रिपीटेड क्वेश्चन पूछे गए हैं ना वो इन दस से बारह वीडियोस के अंदर है, और हर वीडियो में पंद्रह से बीस क्वेश्चन है, तो सौ दो सौ क्वेश्चन हो जाएंगे आपके। तो एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से एक तरह से हम कह सकते हैं कि थोड़ा रिलैक्सेशन मिल सकती है कि हाँ हमने कुछ पढ़ा है। ये होता है seven point three to seven point four, क्योंकि जो पी एच का स्केल है भाई वो जीरो से फोर्टीन तक जाएगा और बीच में न्यूट्रल वैल्यू तो सात, यानी कि ये एसिडिक होएगा, ये बेसिक मीडियम होएगा, बेस होएगा। तो यानी कि हम कह सकते हैं हल्का सा ये बेसिक होएगा, क्योंकि सेवन पे जो रेन वाटर होता है उसकी सेवन होती है, यानी कि न्यूट्रल होता है वो। इसके बारे में काफ़ी डिटेल में डिस्कस किया भाई साइंस के बारे में मैंने। ओरिजिन ऑफ गंगा रिवर काफ़ी ईजी था भाई, Gangotri glacier. New development bank के प्रेसिडेंट कौन है अभी? ये हैं मार्कस प्राडो ट्रेओजो। हेडक्वार्टर का है एन बी डी का भाई, न्यू डेवलपमेंट बैंक का, शंघाई चाइना में। पुलिकट लेक भाई आपको पता है कि आंध्र प्रदेश और तमिलनाडु के बॉर्डर पर स्थित है, साउथ इंडिया के अंदर। ऑप्शन में आपको दोनों नहीं दिए जाएंगे, आपको एक ही ऑप्शन में मिलेगा। Next is current C B I director कौन है भाई? तो ये है ऋषि कुमार शुक्ला। अब सी बी आई आपको पता ही है भाई, पिछले चार महीने से रिया सुशांत रिया सुशांत, तो सी बी आई तो बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले कर रहा था। अब आने वाले के अंदर भाई आपको जो एन सी बी है उसके भी डायरेक्टर का नाम पता होना चाहिए। एन सी बी हो गया, अच्छा जी, इनकम टैक्स ऑफिस के अंदर आप देख लीजिएगा, ये दो चार जो भी सेंट्रिक एजेंसीज है ना, जो अभी रिया सुशांत के केस में लगी हुई थी, उनके बारे में डिटेल में जान लीजिएगा कि उनके हेडक्वार्टर कहाँ हैं और उनके डायरेक्टर के नाम क्या है। और आप लोगों ने अभी तक मेरे को फॉलो नहीं किया है तो भाई डेफिनेटली जाके फॉलो करो, रेड बटन दबाओ भाई, और जो बेल आइकन है उसे भी दबा देना ताकि लेटेस्ट वीडियो मिलती नहीं, क्योंकि मैं डेली एनालिसिस करने वाला हूँ। और इसका पी डी एफ आपको इंस्टाग्राम पे मिल जाएगा, सभी के लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा। नेक्स्ट है who is lieutenant governor of Jammu and Kashmir U T, क्योंकि अब जम्मू एंड कश्मीर यू टी बन चुका है, स्टेट नहीं है। तो भाई ये बात का ध्यान रखना है कि मैं स्टेट के बारे में तो गवर्नर बोलता हूँ, जब भी यू टी आती है तो मैं लेफ्टिनेंट गवर्नर बोलता हूँ, क्योंकि जितनी भी यूटीज़ हैं भाई वहाँ पर गवर्नर की पोस्ट नहीं होती है, वहाँ पर पोस्ट होती है लेफ्टिनेंट गवर्नर की। और अभी जैसे ही जी सी मुर्मू ने इस्तीफ़ा दिया था तो मनोज सिन्हा यहाँ के नए लेफ्टिनेंट गवर्नर बने। प्रेसिडेंट ऑफ मालदीव काफ़ी ईजी था भाई, इब्राहिम मोहम्मद सोलिह, हालांकि दो हज़ार अठारह में बने थे, अभी तक वही हैं। Silent Valley situated in which state, तो भाई ये तो पता ही है, साइलेंट वैली जो नेशनल पार्क है वो केरला के अंदर है, काफ़ी ज़्यादा पॉपुलर भी है भाई ये नेशनल पार्क भी आपको सारे करके जाने हैं भाई। सारे का मतलब ये है कि आपको जो पॉपुलर हैं, जिनके बारे में काफ़ी बार क्वेश्चन पूछे गए हैं, वही पूछे जाएंगे। सी जी एल में नहीं पूछने के चांसेस हैं, लेकिन सी एच एस एल में चांसेस बहुत कम है। नेक्स्ट है कांडला पोर्ट। भाई ये कांडला पोर्ट तो भाई मैं आपको बताऊं अगर बहुत ही ज़्यादा फेमस है, क्योंकि बहुत पुराना है ये। इसका नाम चेंज करके अभी दीनदयाल पोर्ट कर दिया गया है। और साथ में ध्यान रखिएगा भाई रेलवे स्टेशन के नाम भी बहुत बदल रहे हैं। जितनी मेरी लास्ट करंट अफेयर की वीडियोज़ हैं वो देख जाइएगा, क्योंकि कई रेलवे स्टेशन के नाम चेंज हुए हैं, तो एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू में हेल्प देगा वो। गोवा का लिबरेशन डे पूछा हुआ था कि गोवा कब आज़ाद हुआ था, क्योंकि जो पुर्तगाली थे, या फिर मैं इंग्लिश में बोलूँ पोर्चुगीज़, सबसे पहले इंडिया में आकर राज इन्हीं ने किया था और सबसे लेट छोड़ा था, यानी कि नाइनटीन फोर्टी सेवन में आज़ाद हो गए थे, लेकिन जो गोवा था अभी तक आज़ाद नहीं हुआ था भाई। गोवा कब आज़ाद हुआ? नाइनटीन सिक्सटी वन के अंदर। तो नाइनटीन दिसंबर नाइनटीन सिक्सटी वन को गोवा लिबरेशन डे आया और ये इसको पोर्चुगीज़ को छोड़ना पड़ा और भारत में ये ऐड किया गया। अगला क्वेश्चन था कि international sports of Bhutan. India के जितने भी नेबर कंट्रीज़ हैं उनके नेशनल स्पोर्ट्स जरूर देख जाइएगा, जैसे नेपाल का क्या है, पाकिस्तान का क्या है, श्रीलंका का क्या है, उसी तरह से भूटान का है archery. Governor of Madhya Pradesh काफ़ी ईजी था, आनंदीबेन पटेल। गवर्नर भी आपको याद रखने हैं और लोकसभा राज्यसभा सीट्स भी याद रखनी है। नेक्स्ट है कि साहित्य अकेडमी अवार्ड कितने में दिया जाता है भाई, कितनी लैंग्वेजेस में दिया जाता है, तो चौबीस में दिया जाता है, यानी कि बाईस तो हमारी जो आठवें शेड्यूल के अंदर है, प्लस दो लैंग्वेजेस के अंदर और दिया जाता है। इसके बारे में भी मैंने बहुत डीप में पढ़ाया हुआ है, अगर आप लोग वीडियोस फॉलो कर रहे हैं। एक मेरी अवार्ड्स की वीडियो है, दो पार्ट्स बने हुए हैं, उसके अंदर इसके अंदर डिटेल में दिया हुआ है, आप लोग जाकर देख सकते हैं वो भी। सिंबल ऑफ टिन, यानी कि केमिस्ट्री का एक भाई एलिमेंट है जिसको टिन बोलते हैं। जैसे मैं बात करूँ लेड, लेड भी काफ़ी फेमस है। लेड का सीन जो सिंबल होता है वो पी बी होता है भाई। जैसे मैं बात करूँ गोल्ड की, गोल्ड का होता है ए यू, जैसे ऑक्सीजन का हो जाता है ओ। तो इस तरह से जो टिन होता है उसका होता है भाई एस एन।
हैदराबाद सिटी ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट था और काफ़ी फेमस क्वेश्चन है कि मोहम्मद कुली कुतुब शाह ने हैदराबाद सिटी फाउंड की थी। नेक्स्ट है सरदार पटेल स्टैचू भाई, सरदार पटेल सॉरी सरदार पटेल के ऊपर, आयरन मैन ऑफ इंडिया के ऊपर भाई सेकंड क्वेश्चन आया है कि इसके आर्किटेक्ट कौन थे, तो ये थे सुरजीत वी पतर भाई, इन्होंने ही ये इसका आर्किटेक्ट बनाया था। मिस यूनिवर्स दो हज़ार उन्नीस मिला था भाई जोजोबिनी टूंजी को, जो साउथ अफ्रीका से हैं। इसके बारे में भी देख लीजिएगा, यानी कि प्लेयर्स हो गए, अवार्ड्स हो गए, अपॉइंटमेंट होगी, और जो भी न्यूज़ मीडिया में आजकल चलता रहता है भाई उसके डायरेक्टर और डायरेक्टर याद रखिएगा। और जो लार्जेस्ट बुद्धा टेम्पल सिचुएटेड है भाई ये है बोरोबुदुर टेम्पल, जो कि इंडोनेशिया के अंदर है। फाउंडर ऑफ खिलजी डायनेस्टी भाई सबको पता है जलालुद्दीन फिरोज खिलजी। जो अलाउद्दीन खिलजी था वो इसका दूसरा वो था, वारिस था, यानी कि जलालुद्दीन के जो मतलब भतीजा था या फिर ये कह लीजिए आप दामाद था, अल, आ, क्या नाम था भाई उसका, I think movie में था वो, हाँ अलाउद्दीन खिलजी जी। आप लोगों ने अगर पद्मावत मूवी देखी होगी तो जो अलाउद्दीन खिलजी है भाई इसके बाद जो शासक बने थे वो वही बने थे। नेक्स्ट है speed of sound in distilled water. Speed of sound और लाइट, लाइट और साउंड तो भाई इनके एक तरह से ट्रेडमार्क क्वेश्चन है, पूछे ही पूछे जाते हैं। डिस्टिल्ड वाटर में पूछा था क्या स्पीड होती है, तो चौदह सौ पचास से चौदह सौ अठानवे मीटर पर सेकंड, यानी कि एक सेकंड के अंदर ये डेढ़ मीटर के अराउंड जो है इसकी स्पीड रहती है। लेजिस्लेटिव असेंबली यानी कि जो विधानसभा है वो हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में आर्टिकल नंबर एक सौ अड़सठ के अंदर आती है भाई। B C C I chairman cricket के शौकीन है तो डेफिनेटली पता होगा, सौरव गांगुली है जी, इनको दादा भी बोला जाता है। My truth sorry my experience is with truth, ये भी काफ़ी बेसिक है भाई, अगर आप ये भी नहीं आता भाई तो आपको चिंता का विषय है भाई, आपको ज़्यादा पढ़ने की जरूरत है। महात्मा गांधी की जो है ये ऑटोबायोग्राफी है। ड्राफ्टिंग कमेटी के चेयरमैन भाई basic question B R Ambedkar थे। आपके साथ में ना भाई आपको इसके साथ ना आठ दस कमेटी और है, कहीं से भी उठा लीजिएगा। मैं नहीं कह रहा कि आपको मेरी वीडियो देखनी कंपलसरी है, जैसे भी आपको जो सूट करता है आप वहाँ से वीडियो उठाइए। इसके साथ में आठ दस कमेटी और बनी थी, उनके चेयरमैन के नाम भी याद कर लीजिएगा। नेक्स्ट है क्विट इंडिया मूवमेंट डे के बारे में पूछा हुआ था, तो वो एट अगस्त नाइनटीन फोर्टी टू में हुआ था और नाइनटीन ट्वेंटी के अंदर नॉन कोऑपरेशन मूवमेंट। ये जितनी भी शिफ्ट के क्वेश्चन थे भी सारे डिस्कस कर रहा हूँ मैं। Main component of L P G, तो प्रोपेन और ब्यूटेन भाई इसके मेन कंपोनेंट होते हैं। अगर आपको ब्यूटेन दिखने को मिले ऑप्शन में तो ब्यूटेन लगाइए, ब्यूटेन ना हो तो फिर प्रोपेन लगाइए। जो जो कोचेज होते हैं भाई स्पोर्ट्स के अंदर उनको कौन सा अवार्ड दिया जाता है, तो गुरु द्रोणाचार्य अवार्ड दिया जाता है। नेक्स्ट है नेशनल यूथ डे। नेशनल और इंटरनेशनल यूथ डे में काफ़ी फ़र्क है भाई, तो ये बनाया जाता है national youth day Swami Vivekananda ji के जन्मदिन पर बारह जनवरी को। हमारे करंट अभी आर्मी चीफ कौन है भाई, ये हैं जनरल मनोज मुकुंद नरवणे। इससे पहले कौन थे भाई, बिपिन रावत थे, जिनको कि अभी सी डी एस बना दिया गया है। तो ये तो कुछ क्वेश्चन थे भाई, आप लोग इसको शेयर कीजिएगा अगर आप लोगों के और भी हैं, मतलब आपके सर्कल में स्टूडेंट जिनका एग्जाम आने वाला है उनसे जरूर शेयर कीजिएगा। और मैं सेकंड डे की तेरह अक्टूबर की वीडियो भी लेके आऊँगा आपके लिए कल डेफिनेटली, तो आज इसको शेयर कीजिएगा। जल्दी मिलेंगे नए वीडियो के साथ। जय हिंद।